तो आज हम लोग बात करेंगे एलएलबी कर चुके उन छात्रों के बारे में जो एलएलबी तो कर लिए हैं लेकिन उनका जो एलएलबी का डिग्री है वो किसी काम का नहीं होता है। तो आखिर मैं ऐसी बातें क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि आप जानते हैं कि bar council of india ऐसे ही छात्रों के एलएलबी डिग्री को मान्य करती है, उनके रजिस्ट्रेशन को स्वीकार करती है, उनके आवेदन पत्र को स्वीकार करती है। जो ऐसे law colleges से एलएलबी की डिग्री प्राप्त किए हुए हैं जो कि bar council of india से एफिलिएटेड हो, उससे मान्यता प्राप्त हो। क्योंकि बहुत सारे ऐसे law colleges हैं जो कि bar council of india से एफिलिएटेड नहीं हैं, उनसे मान्यता प्राप्त नहीं है, और हम लोग, आप लोग जो है जानबूझकर बिना कुछ जानकारी प्राप्त किए उसके बारे में कहे सुने के आधार पे हम लोग जाके वहाँ पे एडमिशन ले लेते हैं और वहाँ पे एडमिशन लेने के बाद से वहाँ पे हम लोग पैसा और सब दे वो करके डिग्री भी ले लेते हैं, अपनी पूरी तीन साल की कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं। लेकिन हमें पता तब चलता है जब हम बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराने जाते हैं तो कहा जाता है कि आपने जिस कॉलेज से लॉ किया है, आपने जहाँ से डिग्री ली है, वो कॉलेज का जो है BCI से मान्यता नहीं है, यानी कि bar council of india से उसको मान्यता प्राप्त नहीं है, इसलिए आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, आप वकालत नहीं कर पाएंगे, आप एक वकील के रूप में जो है प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपको करना क्या है, आप जिस भी कॉलेज से एलएलबी की डिग्री प्राप्त किए हैं उसको चेक कर सकते हैं, और अगर आप लॉ करने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले उस कॉलेज के बारे में डिटेल में पता करिए कि क्या वह कॉलेज ए आई बी जो bar council of india है उससे मान्यता प्राप्त है कि नहीं। अगर उससे मान्यता नहीं प्राप्त है तो वहाँ से आप एलएलबी की डिग्री मत लीजिएगा, क्योंकि वो किसी काम का नहीं होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एलएलबी की डिग्री जो है हमने जिस कॉलेज से ली है वो जो bar council of india है उससे एफिलिएटेड है कि नहीं, तो वो कैसे चेक करेंगे। तो आज का वीडियो मेरा इसी पे बेस्ड है कि आप अपने कॉलेज की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आपने जिस कॉलेज से एलएलबी की डिग्री ली है क्या वह कॉलेज ऑल इंडिया जो, जो BCI है, जो bar council of india है, उससे मान्यता प्राप्त है कि नहीं। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि किस तरीके से चेक करेंगे। सबसे पहले आपको जो है गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना होगा, जैसा कि मैं यहाँ पे ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ, और यहाँ पे आपको टाइप करना है bar council affiliated law colleges. तो देखिए यहाँ पे टाइप किया हुआ है पहले से। अब इसको क्लिक करते हैं, देखिए नेक्स्ट पेज यहाँ पे खुल के आएगा। अब नेक्स्ट पेज में देखिए यहाँ पे लिखा है list of law colleges having approval of affiliation of the bar council of india. इसको नहीं क्लिक करना है, उसके नीचे वाले पे इस पे जो है आपको क्लिक करना है। चलिए जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये बार काउंसिल का ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पे जो है आपको ले जाएगा और ये कुछ ऐ-, ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो चलिए हम लोग नीचे चलते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, उसको आप लोग पढ़ भी सकते हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है स्टेटस ऑफ law colleges, तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, स्टेटस ऑफ लॉ कॉलेज पे जैसे ही क्लिक करेंगे, वन सेकेंड, थोड़ा नेट स्लो है, एक बार और क्लिक करते हैं। स्टेटस ऑफ law colleges पे क्लिक किया तो जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड का ऑप्शन मांगेगा। तो यहाँ पे जो है आप डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे। ये पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो गई। अब यहाँ पे इसको ओपन कर लेते हैं हम लोग एडब में और देखते हैं कि कौन-कौन से कॉलेज जो है जो bar council of india है उससे अप्रूव्ड है। तो एक बार हम लोग इसको चेक कर लेते हैं। देखिए कुछ इस तरह से ये ओपन हो रहा है। देखिए यहाँ पे अब सारे जो है law colleges जो एफिलिएटेड हैं bar council of india से, उनकी लिस्ट यहाँ पे दी गई है। और ये पूरे इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, पूरे इंडिया की ये कॉलेजेस की लिस्ट है। तो यहाँ पे जो है आप जिस भी कॉलेज में, जिस भी प्रदेश में आप पढ़ रहे हैं वहाँ पे आप इसको सिंपली जो है चेक कर सकते हैं। यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे अगर डालें इलाहाबाद यूनिवर्सिटी तो देखते हैं। देखिए अब क्लिक किया यहाँ पे सर्च पे तो ये अब सर्च हो रहा है। तो देखिए जैसे ही मैंने इलाहाबाद डाल-, डाला तो इलाहाबाद में जो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी आ गई। यहाँ पे देख सकते हैं आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, और उससे जो affiliated colleges हैं उनका भी नाम आ गया है। यहाँ पे देखिए faculty of law Allahabad university Allahabad, उसके बाद दूसरा है इलाहाबाद डिग्री कॉलेज और तीसरा है सीएमपी डिग्री कॉलेज इलाहाबाद। तो इस तरीके से जो है इसके नीचे और भी है, देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे S S Khanna girls degree college है, ईश्वर शरण पीजी कॉलेज है, पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे आप जो है अपने कॉलेज का नाम डाल करके, पूरा नाम डाल करके जो है चेक कर सकते हैं कि आपका जो कॉलेज है वो bar council of india से अप्रूव्ड है कि नहीं, उससे मान्यता प्राप्त है कि नहीं। तो इस तरीके से जो है आप इसको चेक कर लीजिएगा। और एलएलबी करने वाले और जो करने में जो करने वाले हैं उनसे तो विशेष तौर पे अनुरोध है कि आप जब भी एलएलबी करें तो उस कॉलेज के बारे में डिटेल में पता करें कि वो कॉलेज जो है bar council of india से संबद्ध है कि नहीं। तो इस तरीके से जो है आप आगे आने वाली परेशानियों से बच सकते हैं। तो वीडियो दोस्तों अगर पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।